आपके सामने maths का क्वेश्चन लेकर आए। क्वेश्चन क्या बोला, findthevalueofx, और यहाँ पर दिया x का power root x equal to ten. तो हमें यहाँ पर x की वैल्यू फाइंड करनी है। तो चलिए मैं इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके दिखाती हूँ कि इसके आगे हम यहाँ पे क्या करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा यहाँ बेस क्या है, ये x है, ठीक है। तो यहाँ पर इस x को हम दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं, हम x को root x into root x भी लिख सकते हैं, क्योंकि root x into root x into होगा तो क्या आएगा, x के बराबर आएगा, ठीक है। और क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर रूट एक्स रूट एक्स दो बार रिपीट हो रहा है तो इसको हम रूट एक्स का होल स्क्वायर भी यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसकी जगह, इस x की जगह क्या लिखेंगे हम, रूट एक्स का होल स्क्वायर ये लिखेंगे, ठीक है। तो इस बेस की जगह हम क्या लिखेंगे, रूट एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। और इस x पर ये पावर लगा हुआ है तो हम यहाँ पर ये वाला ब्रैकेट लगा के ये वाला पावर यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है। इक्वल टू ये क्या है, टेन आया, ठीक है। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस पूरे पर अब पावर और एक्सपोनेंट का फॉर्मूला लगेगा। क्या लगेगा कि अगर x का पावर m है, होल ब्रैकेट पावर n है, तो ये बराबर होता है x, और ये दोनों पावर आपस में क्या होते हैं, इंटू हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा ये जो टू है ना, इसको m समझिए, और ये जो रूट एक्स है ना, इसको आप n समझिए, और ये रूट एक्स जो है ये बेस, ये क्या है हमारा, ये बेस है, ठीक है। तो यहाँ पर बेस हमारा क्या है, x है, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या है, x, तो यहाँ बेस हमारा क्या है, ये रूट एक्स है, तो रूट एक्स लिखिए, ठीक है। उसके बाद क्या है, m इंटू एन, तो m हमारा यहाँ पर क्या है, m है हमारा यहाँ पर ये टू है, तो यहाँ लिखिए टू इंटू एन हमारा क्या है, n हमारा यहाँ पर रूट एक्स है, तो इस तरीके से लिख दिया इक्वल टू टेन। और क्या हो सकता है, ये ये हो जाएगा रूट एक्स है, और इस पर पावर क्या है, ये टू इंटू रूट एक्स, इसको इंटू करेंगे तो ये टू रूट एक्स आएगा, इक्वल टू ये क्या है हमारे पास, टेन आया, ठीक है। अब देखिए इसके आगे हम यहाँ पे क्या करेंगे, पेज हम ऊपर करते हैं। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसको और इजी करने के लिए हमारे पास यहाँ देखिए, यहाँ बेस में भी रूट एक्स है और यहाँ पावर में भी आप देख सकते हैं रूट एक्स है, तो इसको हम लेट क्या मान लेंगे, ए मान लेंगे, a equal to root x, ठीक है, ताकि क्वेश्चन और इजी हो जाए। तो <clears throat> अब हम इसके आगे इसकी जगह क्या लिखेंगे, इस रूट एक्स की जगह हम ए लिखेंगे, तो यहाँ ए लिखिए, और ये क्या है, टू है, तो यहाँ पे टू लिखिए, और इस रूट एक्स की जगह क्या लिखेंगे हम, ये ए लिखेंगे, ठीक है। ये हो गया ए का power two a equal to ये क्या है आपका यहाँ पर टेन है, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे नेचुरल लॉग लगाएंगे, तो taking natural log, natural log जिसको कि एल एन भी बोलते हैं, on both side in equation first, equation first में हम नेचुरल लॉग लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, पेज हम ऊपर करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो पहले इक्वेशन फर्स्ट लिखिए, इक्वेशन फर्स्ट क्या है, ए का power two a equal to क्या है हमारा टेन है। मैंने क्या बताया, एल एन बोथ साइड लगाना है, तो पहले इसमें इस तरीके से ब्रैकेट लगाइए और यहाँ पे एल एन लिखिए, उसी तरीके से यहाँ पर भी आप एल एन लिखिए, ठीक है। ये आया हमारे पास। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब यहाँ पर आपका basic log, basic natural log का फॉर्मूला यूज होगा। क्या यूज होगा, आपने पढ़ा होगा कि एल एन ए का पावर अगर एक्स होता है तो ये फॉर्मूला क्या बनता है, ये जो पावर एक्स है ना ये इधर शिफ्ट हो जाता है, तो ये हो जाएगा एक्स से एल एन ए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इस पूरे को, इस पूरे को आप एक्स समझिए, ठीक है। तो फॉर्मूला जब ये वाला लगाएंगे तो क्या होगा, ये जो एक्स है इधर शिफ्ट हो जाएगा, यानी कि एक्स हमारा क्या है यहाँ पर टू ए है, तो ये हो जाएगा टू ए एल एन ए, ठीक है। ये हो गया इक्वल टू ये क्या है आपका एल एन टेन है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टू है और ये ए एल एन ए है, तो टू इसके साथ क्या है, इंटू में ही है, ठीक है। तो इस टू को हम क्या करेंगे ना, इधर शिफ्ट कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, और बाकी ए और एल एन ए ये यहीं पर रहेगा, इक्वल टू ये क्या हो जाएगा एल एन टेन, और ये टू जो है जब आर एच एस साइड में आएगा तो इसके डिवाइड में चला जाएगा, ठीक है। ये आपको समझ में आया। अब हम पेज ऊपर करते हैं। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो ए है इस ए को हम दूसरे तरीके से लिख सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं ए क्या होता है, ई का पावर एल एन ए, यानी कि ए जो है ई का पावर एल एन ए के बराबर भी होता है, ये आपस में इक्वल है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि ये जो आपका ए है इस ए की जगह हम क्या लिखेंगे, ई का पावर एल एन ए, ठीक है। तो यहाँ पे लिखिए ई का पावर एल एन ए, ठीक है, और ये एल एन है यहाँ पर, ठीक है, ये इंटू में है, इंटू ये क्या है आपका एल एन ए, ठीक है, इक्वल टू ये क्या है L N ten upon two. ये आपको समझ में आया। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, पेज ऊपर करते हैं, तो ये आपस में क्या है इंटू में है, तो हम पहले ये एल एन ए पहले भी लिख सकते हैं, डॉट या इंटू की जगह डॉट लगा दिया, और ये क्या है ई का power L N A equal to L N ten upon two, ठीक है। तो यह है हमारे पास। हम क्या करेंगे, इसको इक्वेशन सेकंड मान लेते हैं। तो ये जो इक्वेशन सेकंड में ये जो आपका एल एच एस साइड है ना, ये बिल्कुल आपका लैम्बर्ट डब्ल्यू फंक्शन के फॉर्मूले में सेट है। देखिए लैम्बर्ट डब्ल्यू फंक्शन का फॉर्मूला क्या होता है, डब्ल्यू होता है डब्ल्यू और ब्रैकेट में रहता है ए डॉट ई का पावर ए, ये बराबर होता है ए के बराबर। तो यहाँ पर देखिए ये इसमें ये जो ये जो टर्म दिख रहा है ना ए डॉट ई का पावर ए, इसी में बिल्कुल ये आपका सेट है। देखिए कैसे यहाँ पर ई का पावर क्या है आपका ए है, और जो ई का पावर होगा वही इसके साथ यहाँ इंटू में भी होगा। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पर ई का पावर क्या है एल एन ए है, तो जो एल जो ई का पावर है एल एन ए वही सेम यहाँ पर इसके साथ इंटू में भी है, तो ये बिल्कुल इसमें सेट है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, apply Lambert W function on both side in equation second, ठीक है। इक्वेशन सेकंड में हम क्या करेंगे, लैम्बर्ट डब्ल्यू फंक्शन लगाएंगे, पेज हम ऊपर करते हैं। तो देखिए ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर पहले लिखिए इक्वेशन सेकंड क्या है, एल एन ए डॉट ई का पावर एल एन ए, ठीक है, इस तरीके से ब्रैकेट लगाइए, इक्वल टू ये आपका क्या है L N ten upon two है। तो ये पूरा ये देखिए यहाँ पे मैं इसको बता दूं कि ये जो है ना इसको L N ten upon two है, इस तरीके से लिखना है, ठीक है। एल एन इसमें भी आप इस तरीके से ब्रैकेट लगाइए। हमें क्या करना है, Lambert W function both side लगाना है, तो इस तरीके से आप डब्ल्यू यहाँ पर लगा दीजिए, ठीक है। ये हो गया यहाँ पर। तो अब ये आपका तो लैम्बर्ट डब्ल्यू फंक्शन में सेट है, तो ये डब्ल्यू और ब्रैकेट में क्या रहता है ए डॉट ई का पावर ए, ये किसके बराबर होता है ए के बराबर। तो यहाँ पर देखिए ए का मतलब क्या है, जो ई का पावर है ना वही उसी के बराबर होगा ये। तो यहाँ पर ई का पावर क्या है एल एन है, तो यहाँ पर ये पूरा किसके बराबर हो गया, ये ये पूरा आपका बराबर हो गया एल एन ए के बराबर, ठीक है। इक्वल टू ये क्या है डब्ल्यू, ये पूरा एल एच एस आपका फॉर्मूला लग गया तो एल एन ए के बराबर आ गया, ठीक है। और यहाँ पर ये क्या है डब्ल्यू और ये है L N ten upon two, ठीक है। यह हमें क्या चाहिए, ए की वैल्यू चाहिए, ठीक है। यहाँ पर तो हम इसको इक्वेशन थर्ड मानते हैं और यहाँ पे क्या करेंगे, apply base E on both side In equation third, equation third में हम क्या करेंगे, बेस ई जो है बोथ साइड लगाएंगे। तो पहले इक्वेशन थर्ड आप लिखिए, इक्वेशन थर्ड क्या है, L N A equal to W और ये क्या है L N ten upon two. हमने क्या बताया बेस ई, तो बेस ई लगाएंगे तो ई और एल एन आपस में क्या अपोजिट है तो कैंसिल हो जाएंगे, तो हमें ए की वैल्यू मिल जाएगी। तो बेस ई का मतलब इस तरीके से आप यहाँ पर लगा दीजिए, ठीक है। तो अब क्या होगा, ये ई और एल एन कैंसिल, तो क्या बचेगा यहाँ पर ए बचेगा, ए इक्वल टू ई का पावर डब्लू और यहाँ ब्रैकेट में क्या है L N ten upon two, ठीक है। तो ये ए की, ए की वैल्यू हमारे पास आई है, ठीक है। और हमको क्या चाहिए, एक्स की वैल्यू चाहिए। तो हमने यहाँ पर ए क्या माना था, हमने शुरू में ए क्या माना था, let A equal to root x हमने ये माना था, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको दिखा दूं शुरू में कि मैं हमने क्या माना था ए को, यहाँ मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए हमने माना था ना, यहाँ पर ए को क्या माना था, रूट एक्स माना था। तो हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, तो ए की वैल्यू हमारे पास आ गई है। तो देखिए यहाँ पर ए क्या है हमारा, ए इक्वल टू है रूट एक्स, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये रूट एक्स हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इसको इक्वेशन फोर्थ मानिए। तो पहले स्क्वायरिंग कर लीजिए, squaring both side, both side in equation fourth, ठीक है। तो स्क्वायरिंग करेंगे तो ए का whole square equal to root x का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आपका, यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये रूट एक्स और स्क्वायर कैंसिल, तो यहाँ पर एक्स बचेगा इक्वल टू क्या आ रहा है, ए स्क्वायर आ रहा है, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, ए स्क्वायर, और ए की वैल्यू हमारे पास क्या आई है, ए की वैल्यू हमारे पास ये आई है। तो ए की वैल्यू यहाँ लिखिए ई और इस पर पावर है डब्लू और ब्रैकेट में है L N ten upon two, ये ए की वैल्यू, अब इस पर ये स्क्वायर लगा है तो इस तरीके से आप ब्रैकेट लगा के यहाँ पर आप स्क्वायर लगा दीजिए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या आई है, मैं दोबारा यहाँ लिख दूँ, एक्स की वैल्यू हमारे पास आई है एक्स इक्वल टू ई और इस पर पावर दिया है W L N ten upon two और यहाँ पे इस तरीके से होल ब्रैकेट लगा के पावर टू। तो ये है हमारे पास एक्स की वैल्यू, यही इसका आंसर है। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है अच्छे से समझ में आ गया।